Dear student, today we have to discuss about the sustainable development and how it evolved. जैसे कि हम लास्ट लेक्चर के अंदर मिलेनियम डेवलपमेंट गोल की हम बात कर चुके हुए हैं और मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स के ऊपर अगर मैं थोड़ा सा उसके ऊपर हम रिवाइज करना चाहूँ, जिसके अंदर हमने आठ टारगेट्स एम डी जीज़ किए और उसके बाद दो हज़ार पंद्रह के अंदर हमने उसको इवेलुएट किया और इवेलुएट करने के बाद जो है हमारे पास सितंबर दो हज़ार पंद्रह के अंदर जो है हमने ये फैसला किया कि अब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की तरफ जाएंगे। पहले हमारे पास एम डी जीज़ थे, millennium development goals. Millennium development goals के टारगेट्स हासिल करने के बाद, और जैसे हम बात कर चुके हैं हुए हैं कि हमने अगरचे टारगेट्स हंड्रेड परसेंट कहीं भी हासिल ना किए जा सके, लेकिन इससे ये अंदाज़ा हो गया कि अगर हम अपनी स्ट्रेटजीज को बेहतर बनाएं तो हम अपने टारगेट्स अचीव भी कर सकते हैं और उसके बाद हम इसको सस्टेन भी करना चाहेंगे, ताकि जो हमने टारगेट्स अचीव किए हैं फ्यूचर के अंदर इसको सस्टेन करके और बेहतर तरीके से ले जाया जाए। तो दो हज़ार पंद्रह के अंदर जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है एस डी जीज के नाम से इंट्रोड्यूस कराया गया, जिसके अंदर ये फैसला किया गया to end poverty, protect the planet and ensure the prosperity of the all. यानी यहां पे दो चीजों को हमने टारगेट किया, दुनिया में पॉवर्टी खत्म करनी है, एंड कर देना है पॉवर्टी का। और वो जो हमने last time millennium development goals के अंदर हमारे पास इसके रिजल्ट बेहतर आ रहे थे, तो हमने कहा कि इसको एस डी जीज के अंदर ले जाने के बाद हम इसको और बेहतर की तरफ ले जाएंगे और इसको हम एंड कर सकते हैं, दुनिया में गुर्बत ख़त्म कर सकते हैं, और उसके ऊपर काम किया। और हमने इंश्योर करना है कि इसके प्लैनेट्स की हमने बेहतरी करनी है ग्लोबली, जिसे हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, ग्लोबल पे बात करते हैं। उसके अंदर जो एक बेहतरीन अमल था वो इम्यूनाइजेशन था, वैक्सीनेशन थी। Is one of the best buys in the global health and has a crucial role in achieving the fourteen of the seventeen S D Gs. सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में से जो चौदह अचीव हुए, उनमें से बेहतरीन हेल्थ का जो रोल था वो वैक्सीनेशन ने किया, इम्यूनाइजेशन ने किया। और हम लास्ट भी डिस्कस कर चुके हुए हैं, हमने पहले भी इससे पहले डिस्कस किया है कि वैक्सीनेशन से हमने बच्चे की डिसेबिलिटी को, माँ की हेल्थ को, बच्चे की हेल्थ को मुख्तलिफ बीमारियों से हमने बचा के एक हेल्दी मुआशरा जिसे हम कह सकते हैं, हमने वो बनाया।
It closely reflect the ethos of the SDGs, leaving no one behind. हमने कहा कि हमने किसी को बिहाइंड नहीं छोड़ना, यानी वो तमाम लोग जो मुख्तलिफ अंदाज से एजुकेशन में अफोर्ड नहीं कर सकते, हेल्थ में अफोर्ड नहीं कर सकते, वो इम्यूनाइजेशन नहीं अफोर्ड कर सकते, हमने उन सबको साथ लेके चलना है। तो हमने एक स्लोगन बनाया एसडीजीज के अंदर, और वो स्लोगन ये था, लीविंग नो वन बिहाइंड, सबको साथ लेके चलो। तो हमारा एसडीजी वन जो है वो डिक्लेयर हुआ नो पॉवर्टी। आप देखें मिलेनियम डेवलपमेंट गोल के अंदर भी पॉवर्टी की हमने बात की थी, यहाँ पे sustainable development गोल के अंदर के अंदर भी हमने नो पॉवर्टी की बात की, और हमने कहा कि हेल्दी चिल्ड्रन एंड फैमिलीज वो इंक्रीज करती हैं प्रॉस्पेरिटी को। अगर आपको याद होगा तो हमने पहले भी डिस्कस किया था कि एक बच्चा जो डिसेबल है वो ना सिर्फ बर्डन है फैमिली के ऊपर, बल्कि वो सोसाइटी के अंदर भी वो इम्प्रूवमेंट के अंदर वो हल्डर बनता था। हमने इम्यूनाइजेशन की, बच्चे की हेल्थ को बेहतर किया। अब हेल्थी जो बच्चे होंगे और जो फैमिलीज होंगी वो प्रॉस्पेरिटी को इंक्रीज करेंगी। अब वो जो प्रॉस्पेरिटी को इंक्रीज करेंगी तो उससे क्या हुआ कि हमारे पास इम्यूनाइजेशन एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल गया for delivering the nutrition interventions and work hand in hand with the good nutrition to help the reduce the child mortality. देखिए हमें एक बेस मिली, और वो बेस क्या थी? वो बेस ये कि हमने वैक्सीनेशन के ज़रिए बच्चों की हेल्थ को कंट्रोल किया, बच्चों की डेथ को कंट्रोल किया, और वो बेस हमें प्रॉस्पेरिटी सोसाइटी की तरफ लेके गई। और उस सोसाइटी की तरफ लेके अगला मरहला ये था कि न्यूट्रिशन की जाए ताकि वो हेल्दी भी हो, यानी डेथ से भी बचा लिया, डिसेबिलिटी से बचा लिया, तो अब हम न्यूट्रिएंट की तरफ आ गए हैं, न्यूट्रिशन की तरफ आ गए हैं, ताकि उसे हेल्दी भी होना चाहिए। और उस हेल्दी के लिए ज़रूरत थी कि हमारा S D G two hunger, immunization plus nutrition healthier family बना देते। ये बड़ा फैक्टर है कि आपने वैक्सीनेशन की, वैक्सीनेशन से डेथ रेट को कम किया।
अब डेथ के बाद अगला मरहला क्या है? डिसेबिलिटी भी कम की, डेथ भी कम किया। ख़त्म होने की तो नहीं हम बात कर सकते, क्योंकि किसी भी दुनिया में किसी चीज़ को ज़ीरो तो नहीं किया जा सकता, लेकिन हमने मिनिमाइज़ कर दिया। अब उससे क्या हो गया, अब हमें हेल्दी चाहिए था तो हम उसने न्यूट्रिशन करनी शुरू कर दी। हमने न्यूट्रिशन के अंदर उनको प्रोवाइड करना शुरू कर दिया कि हमें बच्चे की बेहतरी के लिए बैलेंस फूड कैसा चाहिए। अब जब ये दोनों चीज़ें मिल गई तो हमारे पास फैमिली अंदर हेल्दी फैमिलीज आ गई, और जब हमारे पास फैमिली हेल्दीज आ गई तो हंगर हमारे मिनिमम हो गई। कहा ज़ीरो जाता है, लेकिन ज़ीरो को हम कह नहीं सकते। हम ये बात ज़रूर कर सकते हैं कि कंपेरेबल हमने मिनिमाइज कर दिया कि अगर मिलियंस फैमिलीज हैं और उसमें से चंद हंड्रेड्स के अंदर फैमिलीज जो हैं वो अभी प्रॉब्लम का शिकार हैं, तो हम समझ लेंगे कि हम उसको कह सकते हैं कि हम ज़ीरो हंगर तक पहुंच सकते हैं। तो हमारा जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स टू था वो ये था। तो इस तरीके से हमने नो पॉवर्टी, ज़ीरो हंगर, इसको हमने कैसे इम्प्रूव किया? हमने वैक्सीनेशन के ज़रिए उसके के अंदर ऐड किया न्यूट्रिशन, उससे हमारे फैमिलीज बेहतर हुई और फैमिली बेहतर हुई तो हमारे पास ये तीन चीज़ें इम्प्रूव हो गई।